Hello everyone and happy Diwali. कैसी चल रही है आपकी प्रिपरेशन? मेरी तो देखो बुखार में जैसी मुझसे हो रही है वैसी मैं कर रही हूँ। यहाँ पे देखो पूरा ये ना हमारा हॉल है जिसको हमने अच्छे से वॉश करके क्लीन किया है। पूरा हॉल वॉश हुआ है, बाहर तक सारी चीज़ें वॉश कर दी हैं। मंदिर पूरा क्लीन हो गया यहाँ पे और dining area सारा क्लीन कर दिया। अब जो बारी आई है इसको सेट करने की, तो सबसे पहले हम मंदिर को सेट करेंगे क्योंकि भगवान जी जो हैं वो दूसरे रूम में बैठे इंतज़ार कर रहे हैं कि कब हमें वापस अपनी जगह पे विराजमान किया जाए और पूजा की जाए। अभी बस नहा के आई थी तो सोचा कि पहले मंदिर का ही कर देती हूँ, फिर पूजा करके फिर ही, क्योंकि नाश्ता कर पाऊँगी ना, इसलिए सबसे पहले मंदिर को सेट करेंगे, फिर खाना खा के फिर दो और चीज़ों को सेट करेंगे। तो सबसे पहले गणेश जी को मैं लेकर आई, उसके बाद सारे जो भी भगवान जी की फ़ोटो मूर्तियाँ जो भी थी यहाँ पे सेट कर दी हैं। फिर करी उनकी पूजा। तो यहाँ पे देखो गणेश जी की जो जनेऊ थी वो वहीं पे रह गई, तो बाद में मैं उनको पहना रही थी। मुझे अधूरा अधूरा सा लग रहा था कि कुछ तो गड़बड़ है, कुछ तो कमी लग रही थी। तो फिर याद आया कि अच्छा मैंने जनेऊ तो पहना ही नहीं गणेश जी को। फिर झटपट से पूजा की, झटपट से नहीं एक्चुअली इसमें झटपट लग रहा है, वैसे आराम से ही करी थी। अच्छे से पूरी पूजा करके नाश्ता किया। उसके बाद मैं यहाँ पे थोड़ा क्लीनिंग में लग गई क्योंकि ये डाइनिंग टेबल ना वापस इस पर पता नहीं कैसे धूल आ गई, तो मैंने सोचा चलो एक बार क्लीन कर देती हूँ कुछ बिछाने या रखने से पहले। फिर ना थकान इतनी ज़्यादा हो गई थी, एक्चुअली मुझे बुखार पिछले पाँच छः दिन से बुखार हो रहा था, तो सिर्फ ना मैंने जो ये अलमारी आपको दिख रही है यहाँ पे, तो क्रॉकरी की अलमारी है, इसमें क्रॉकरी और जितने भी चीज़ें हैं अचार अचार ये सब रखते हैं हम लोग, क्योंकि किचन में ना अचार पता नहीं कैसे ख़राब हो जाते हैं। बट अभी दिवाली तक मैं अचार कुछ नहीं रखूँगी। और बीच में देखो मेरे पार्सल भी आ गए, और उसके बाद ना मेरी तबीयत भी थोड़ी मुझे ठीक नहीं लग रही थी, तो मैं ना सो गई थी दवाई लेके। फिर शाम को मैंने पूरा उसको सेट किया। तो यहाँ पे मेरे जो पार्सल आए थे तो मैंने सोचा कि चलो आपके साथ वो भी शेयर कर लेती हूँ। काफ़ी दिनों से मैं ये दो चीज़ें मंगवाने का सोच रही थी, क्या है आपको अभी पता चल जाएगा। तो बहुत ही खूबसूरत सी ये चार अलग-अलग डिज़ाइन की चम्मच हैं, जो कि मैं आजकल इंस्टाग्राम पे देख रही थी ना लोगों के वीडियोस में, तो मुझे बहुत इच्छा हो रही थी। काफ़ी चीज़ें से देखते हैं ना तो मन कर जाता है यार ये चीज़ें ले लें, बट काफ़ी चीज़ों के तो देखो जो प्राइस हैं वो इतने ज़्यादा होते हैं, किसी के पंद्रह सौ, सोलह सौ, दो हज़ार, तो वो चीज़ें तो देखो मैं लेती नहीं हूँ। बट जो चीज़ मुझे सही रेट में या थोड़ा अफोर्डेबल लगता है तो मैं वो ले लेती हूँ। तो वो चम्मच जो है वो मुझे I think two fifty nine की पड़ी थी, हालांकि थोड़ी सी कॉस्टली मुझे लगी बट फिर भी मुझे चाहिए थी तो वो तो मैंने ले ली। और ये मंगवाए हैं मैंने बैकड्रॉप्स मंगवाए हैं, चार हैं जिसमें एट आपको दोनों आगे पीछे डिज़ाइन मिल जाएंगी, तो वो मैंने मंगवाए थे। बैकड्रॉप्स मुझे चाहिए थे और काफ़ी दिनों से इनको भी मैं <laughs> अपनी विश लिस्ट में डाल कर रखा था मैंने, बट इनका प्राइस कम नहीं हो रहा था तो मुझे उतने में ही इनको लेना पड़ा।
तो यहाँ पे देखो मैं वो भी आपको ओपन करके दिखा देती हूँ। अलग-अलग एट डिज़ाइन इनकी बन गई और अभी मैंने इनको नहीं निकाला, वापस पैक करके ही रख दिया है। अभी एक्चुअली शादी के बाद ही इनको निकालूंगी। तो अभी तो देखो दिवाली है, उसके बाद शादी का सारे फंक्शन स्टार्ट हो जाएंगे, तो तब पता नहीं मैं वीडियो शूट कर भी पाऊँगी कि नहीं अपने खाने वाले सेक्शन के। <laughs> तो उनका तो मैं देखो अभी कुछ गारंटी आपको दे नहीं सकती, इसलिए मैंने वापस उनको पैक करके रख दिया। और अभी हो गई है शाम, तो देखो सारी चीज़ें यहाँ पे फ़ोटो सब लगा दी, एक अलमारी इधर रखी थी वो भी लगा दी। और अभी हम सेट करेंगे थोड़ा बहुत कुछ सामान। तो एकदम जितना देखो, क्योंकि मैं दिवाली की सफाई में ना मैंने पता ही नहीं कहाँ कहाँ क्या सामान रख दिया, तो मुझे आइडिया ही नहीं था कि कहाँ पे क्या था, क्योंकि अभी मुझे बुखार हो रही थी तो मेरा दिमाग ही नहीं चल रहा था ज़्यादा कुछ। सर इतना हैवी रहता है, पाँव इतने दुख रहे हैं पता नहीं क्यों, तो इतना मन ही नहीं कर रहा था कुछ भी करने का, लेकिन फिर भी करना तो था ही। तो जितनी चीज़ें मुझे दिखी मिली और उन्हीं से मैं अभी तो डेकोरेट कर रही हूँ, बाद में मैं ढूंढूंगी दिवाली तक तो आपको ज़्यादा मतलब जो भी मेरा फाइनल डेकोरेशन होगा वो आपको दिवाली व्लॉग में ही मिलेगा, अगर बना पाई तो। क्योंकि दिवाली वाले दिन भी ना इतना रश हो जाता है, इतना काम हो जाता है ना, कई बार तो मैं स्किप ही कर देती हूँ व्लॉग बनाना, क्योंकि फिर मैनेज हो नहीं पाता है उतना, तो इसलिए छोड़ देती हूँ मैं बहुत बार। लेकिन कोशिश करूँगी आप लोगों के लिए वीडियो बनाने का, एटलीस्ट अगर पूरा दिन का व्लॉग नहीं बना पाई तो उतना तो वीडियो बना दूँगी कि मेरी डेकोरेशन आपको दिख सके कि मैंने क्या डेकोरेट किया है। तो ये भी ना एक मैंने मीशो से मंगवाया था, आपके साथ शेयर भी किया था। तो ये यहाँ पे इस बार मैंने dining area पे लगाया। इनफैक्ट थोड़ा सा मैं चेंज करना चाह रही थी कुछ कुछ। और ये मेरे पास थोड़े आर्टिफिशियल मनी प्लांट के बंचेस रखे थे, तो वो भी मैंने सोचा कि यहाँ पे थोड़ा सा you know अच्छा लगता है, थोड़ा हरियाली दिखे तो। तो रियल जो फ्लावर थे वो तो या प्लांट्स आप जिसको जिसको बोलो, वो तो मैं दिवाली वाले दिन ही रखूँगी, क्योंकि अभी थोड़ा टाइम तक, एक्चुअली दो दिन पहले का है ये वीडियो, आज नहीं शूट किया है मैंने, बट उसके बाद मैंने वीडियो एडिट एक्चुअली नहीं कर पाई, फिर मुझे बुखार हो गया था <laughs> तो इसलिए वीडियो एडिट नहीं कर पाई थी। तो आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। मैं सोचा कि चलो दिवाली से पहले पहले तो मैं एटलीस्ट इसको आपके साथ शेयर करूँ कि मैंने किस तरीके से अपना जो हॉल है वो मिनिमम चीज़ों से डेकोरेट किया है। बहुत मिनिमम चीज़ें ही रखी हैं और उसी से ये काफ़ी मतलब ऐसे अच्छा लगता है ना, थोड़ा सा स्पेस दिखे, खाली थोड़ा सा दिखे ना तो उसमें अच्छा लगता है। ऐसे भरा भरा सा भी बहुत ज़्यादा अच्छा लगता नहीं है मुझे तो, इसलिए मैंने जितना हो सके उतना मिनिमम चीज़ें ही रखी हैं। बाकी दिए और लाइटिंग ये सब दिवाली वाले दिन करेंगे तो उस दिन आपको दिख जाएगा क्या-क्या और इसमें चेंजेस किए हैं मैंने। और ये एरिया मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा था, एकदम खाली खाली एंड क्लीन रहता है ना एरिया तो वैसे ही अच्छा लगता है। तो देखो खाली खाली क्लीन क्लीन अच्छा लग रहा है।
अब इधर वाले स्पेस की बारी आई तो देखो फ्रिज पे मैंने कवर लगा दिया और फ्रिज के कवर के ऊपर भी ना मैं ऐसे न्यूज़पेपर लगाती हूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा धूल आती है तो न्यूज़पेपर होते हैं ना तो न्यूज़पेपर आराम से बदल दो, रोज़ इनको वॉश करने का you know झंझट नहीं रहता, तो इसलिए अच्छे से मैं इन पे न्यूज़पेपर लगा के ही रखती हूँ। और यहाँ पे मैंने ये बॉटल वाली लाइटिंग रख दी है और बस थोड़ा सा मैंने जो हमारा डाइनिंग टेबल है उसको भी थोड़ा डेकोरेट करने की कोशिश की। हालांकि ये दिवाली वाले दिन ही रखूँगी मैं, अभी तो मैं जस्ट चेक कर रही थी कि क्या चीज़ मैं कहाँ पे यहाँ पे सेट करूँगी तो कैसी लगेगी। तो ये जो मैंने डीआईवाई दिए स्टैंड बनाया था वो मैं यहाँ पे बीच में रख दूँगी तो अच्छा लगेगा जब सब लोग खाना खाएंगे यहाँ पे बैठ के। और ये मेरी ट्रे मैं पता नहीं कहाँ पे रखूँगी। तो ये है फाइनल लुक, आप देख सकते हो मेरे हॉल का। और जो भी चेंजेस होंगे आपको दिवाली वाले दिन देखने को मिल ही जाएंगे, बाकी तो जो भी है यही है। आपको कैसा लगा मुझे ज़रूर बताना, मुझे तो बहुत ही अच्छा अच्छा फील हो रहा था इसको करके। एंड I hope आपको ये पसंद आया हो। अगर आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना ताकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग वीडियोज़ आप तक मिलते रहें। Thank you for watching my video. Bye bye. मिलती हूँ आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में।